Hi friends, welcome to physics flyer the learner destiny. मैं और rajashrikabra वेलकम करती हूँ आप सबका ओनली ऑन PhysicsFlyers, जहाँ पर आज अपन बात करने वाले हैं Fermi Dirac स्टैटिस्टिक के डेरिवेशन के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने पूरा कंसेप्ट बता दिया है कि कैसे क्या होगा, कौन से एटम्स पर, कौन से पार्टिकल्स या फिर कौन से मॉलिक्यूल्स पर अपन Fermi Dirac स्टैटिस्टिक लगा सकते हैं और बाकी सब कुछ। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं डेरिवेशन पार्ट। सो डेरिवेशन में अपन क्या करेंगे, अपना जो इक्वेशन था वो अपन लिखेंगे। अब मैंने आपको बताया था कि क्या था, N C R equals to अपन कैसे लिखते हैं, N factorial upon N factorial in bracket R minus N factorial. Okay, ये ऐसे लिखते हैं। और फिर मैंने इसी पे से आपको क्या बोला था और आपको सारा एग्जाम्पल लेके मैंने क्या बताया था कि अपने पास क्या आने वाला है, G factorial upon N factorial G minus N factorial. अब ऐसा आने वाला है, बट यहाँ पर जो बात है आयत टर्म के लिए है। ओके, अब आयत टर्म के लिए है तो ये क्या, ये एक टर्म के लिए है। अब अपने को क्या होना, आयत टर्म के लिए होना, तो फिर क्या आएगा, सब कुछ समेशन में आएगा। क्या आएगा आपके पास, सब कुछ समेशन में आएगा। अब फिर समेशन में आपके पास क्या हो जाएगा, W इक्वल्स टू, अब समेशन में आपके पास क्या हो जाएगा फिर W इक्वल्स टू, अब समेशन और मल्टीप्लायर कोई भी आप लिख सकते हो, G I factorial, I term है ना उसमें, इसलिए G I factorial upon N I factorial G I minus N I factorial. समझा आपको, ये क्लियर है। अब यहाँ पर जो है अपन क्या करेंगे, लॉग लगाएंगे। यहाँ पर क्या लगाएंगे, लॉग। बाय टेकिंग लॉग आपके पास क्या हो जाएगा, log of W equals to log of multiplier I G I factorial upon N I factorial G I minus N I factorial. समझा। अब यहाँ पर लॉग लगाया तो अब मैंने आपको तीन तीन बार बता दिया है कि लॉग ऑफ, अगर आपके पास ऐसे है log of A by B है तो उसको आप क्या लिख सकते हो, log of A minus log of B. तो इसको भी मैं क्या करूँगी, log of A minus log of B के जैसे लिख दूंगी। तो मेरे पास क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ, अब यहाँ पर जो मल्टीप्लायर है वो यहाँ पर, okay, multiplier log of G I factorial, okay, minus log of N I factorial. अब मैंने और क्या बोला था आपको कि log of A into B रहा तो आप क्या लिख सकते हो, log of A plus log of B. तो ये क्या है, ए इंटू बी के जैसे है, तो ये अपन इसको कर देंगे प्लस में। तो यहाँ पर जो है वो कैसे हो जाएगा, इसको मैं ब्रैकेट क्यों कर रही हूँ ये भी मैं आपको बताती हूँ। अब जब मैं लॉग लगाऊंगी तो ये जो मल्टीप्लायर है वो क्या हो जाएगा, समेशन लिख सकते हैं अपन मल्टीप्लायर को, तो इसको भी मैं समेशन लिख देती हूँ। ओके, और एक स्टेप अपनी बच जाएंगी। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, समेशन ऑफ आई, अब ये सभी को समेशन लगने वाला है तीनों भी चीज़ को, तो ये ऐसा हो जाएगा N I plus log of G I minus N I factorial, समझा। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो मैं ये भी निकाल लेती हूँ, मीन्स यहाँ पर मुझे क्या मिला, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये ब्रैकेट निकल जाएगा और आपको सिर्फ एक ही ब्रैकेट मिलेगा। ओके, तो मेरे पास यहाँ पर हो गया minus log of G I minus N I factorial. अब फ्रॉम द स्टर्लिंग अप्रोक्सीमेशन, अब स्टर्लिंग अप्रोक्सीमेशन अपने को क्या बोलता है, बाय स्टर्लिंग अप्रोक्सीमेशन अगर किसी भी फैक्टोरियल का आपको लॉग निकालना है तो आपको क्या मिलता है, वो वैल्यू लॉग ऑफ उस वैल्यू माइनस वो वैल्यू। मतलब क्या, अगर log of G I factorial है तो आपको क्या मिलेगा, G I log of G I minus G I. Okay, ये आपको मिलेगा। तो यही जो वैल्यू है वो अपन जी आई के लिए पुट करेंगे, log of G I factorial के। लॉग ऑफ एन आई के लिए भी वैसे ही वैल्यू आएंगे, log of G I minus N I के लिए भी उसी टाइप की वैल्यू आपको पुट करनी पड़ेगी। ओके, तो चलिए पुट करते हैं। So by putting the value from the Stirling approximation, summation of I आपके पास अब क्या होगा, G I log of G I minus G I, ये किसके लिए हो गए, इसके लिए। फिर क्या है आपके पास माइनस, फिर क्या है लॉग ऑफ एन आई, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, एन आई फैक्टोरियल है तो N I log of N I, फिर माइनस एन आई होगा। अब माइनस इसको पूरे इसको है ना, तो फिर माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस, समझा। फिर अब क्या है log of G I minus N I को, फिर क्या हो जाएगा आपके पास G I minus N I minus G I minus N I log of G I minus N I, यहाँ पर भी माइनस होगा लेकिन माइनस माइनस क्या हो जाएगा, plus G I minus N I, समझा, क्लियर है। अब यहाँ पर जो जो वैल्यू कट होंगी वो कट कर देंगे। अब वैल्यूज कौन सी कौन सी कट होने वाली है, देखो minus G I plus G I हो गया cancel, plus N I minus N I हो गया कैंसिल। अब आपके पास क्या बचा, summation of I G I log of G I minus N I log of N I minus G I minus N I log of G I minus N I. Okay, clear है यहाँ तक सभी को। यहाँ पर ये क्या है आपके पास लॉग ऑफ डब्ल्यू। अब इसको क्या करेंगे, पार्शियली डिफ्रेंशिएट। पार्शियली डिफ्रेंशिएट करने के बाद पार्शियल डिफ्रेंशिएशन आप यहाँ पर लगाओगे। अब यहाँ पर पार्शियल डिफ्रेंशिएशन लगाओगे तब आपको एक बात यहाँ पर दिख रही है कि जो आपकी फर्स्ट टर्म है G I log of G I वो क्या हो जाएंगी, जीरो। क्यों होंगी जीरो, क्योंकि जी आई कांस्टेंट वैल्यू है, तो यहाँ पर G I log of G I मतलब ये जीरो हो जाएगा। ओके, अब जो सेकेंड वैल्यू है वो क्या है, N I log of N I. अब N I log of N I को क्या पकड़ेंगे, एन आई को पकड़ेंगे यू और लॉग ऑफ एन आई को पकड़ेंगे वी। फिर यहाँ पर लगाएंगे यू इंटू वी का रूल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, del log of W is equals to first term तो आपकी क्या हो गई, जीरो हो गई, फिर क्या है माइनस, यहाँ पर क्या लगाएंगे you into we का रूल, मतलब u into derivative of v। अब लॉग ऑफ एन आई का डेरिवेटिव क्या होगा, लॉग ऑफ एन आई का डेरिवेटिव अगर लॉग ऑफ एन आई का आपको डेरिवेटिव निकालना है तो वो क्या होता है, वन अपॉन एन आई। लेकिन अब यहाँ पर क्या है, पार्शियल डेरिवेटिव, तो फिर यहाँ पर वापस से क्या आएगा, डेल ऑफ एन आई। तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, one upon N I del of N I. Okay, clear है यहाँ पे। You into we मतलब u into derivative of v, फिर क्या होगा, प्लस, प्लस क्या होता है, v into derivative of v, मतलब ये हो गया v into derivative of N I. अब एन आई का डेरिवेटिव क्या होगा, वन। ओके, लेकिन यहाँ पर पार्शियल डेरिवेटिव, इसलिए फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, डेल ऑफ एन आई। समझा? तो इसका डेरिवेटिव अपन ने सॉल्व किया। अब इसके आगे के डेरिवेटिव को देखो, अब क्या है, इसको पकड़ेंगे u, इसको पकड़ेंगे v, minus u into derivative of v, तो u आपका वैसे की वैसा। अब डेरिवेटिव ऑफ v means क्या हो जाएगा, one upon G I minus N I. अब क्या करना पड़ेगा, G I minus N I को फिर से डिफ्रेंशिएट, क्योंकि पार्शियल ही है, लेकिन जी आई का डिफ्रेंशिएशन तो जीरो हो जाएगा, माइनस एन आई का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, minus del of N I. समझा? क्लियर है? You into we का डेरिवेटिव क्या हो गया, u into derivative of v, फिर क्या होगा, plus v into derivative of u, तो v क्या है आपका, log of G I minus N I. So यहाँ पर आपको मिलेगा log of G I minus N I into derivative of इसका, मतलब G I minus N I का। अब जी आई का डेरिवेटिव तो जीरो होगा, माइनस एन आई का क्या हो जाएगा, minus del of N I. समझ? अब minus del of N I कैसे होगा, देखो एन आई का डेरिवेटिव जो है वो क्या हो जाएगा, वन, लेकिन यह होगा माइनस वन। अब माइनस माइनस वन होगा और फिर से डेरिवेटिव करोगे तो फिर प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस। अब प्लस क्यों हुआ, देखो एन आई का डेरिवेटिव वन होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, माइनस है, तो माइनस वन होगा। ओके, फिर डेल ऑफ एन आई होगा, फिर डेल ऑफ एन आई क्यों भी क्या होगा, माइनस होगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस है, तो फिर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस वैल्यू हो जाएंगी, तो आपको ये मिलेगा। समझा आपको ये? तो मैं अब यहाँ पर जो जो वैल्यू कैंसिल आउट होगी वो वो वैल्यू को कैंसिल आउट कर दूंगी और फिर अपन लिखेंगे आगे। अब देखो N I N I cancel हुआ, G I minus N I, G I minus N I cancel हो गया, हो गया कैंसिल। अब फिर आपके पास जो बचा है वो क्या है, del log of W is equals to summation of del of N I plus log of N I del of N I. अब देखो ये क्या है, माइनस है, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा, plus del of N I, ये क्या हो जाएगा, minus log of G I minus N I. Okay, फिर ये क्या हो जाएगा, minus into plus minus del of N I. समझा? क्लियर है? अब देखो minus del of N I और plus del of N I क्या है, अपोजिट साइन है, सेम वैल्यू है, तो ये वैल्यू और ये वैल्यू हो गई कैंसिल आउट। फिर आपके पास सिर्फ क्या बचा, थ्री वैल्यूज बची, जो वैल्यूज अपन अभी लिखेंगे। ओके, क्लियर है यहाँ पर सभी को?
सो, आपके पास अब क्या है, del of log of W is equals to summation of del of N I plus log of N I del of N I, okay. फिर क्या है आपके पास, minus log of G I minus N I. Clear है यहाँ तक सभी को? ओके। अब देखो यहाँ पर एक बात आपको यहाँ पर बतानी है कि जब आप क्या करोगे, डेल ऑफ एन आई को अगर मैंने बाहर निकाल लिया या फिर अगर मैंने डेल ऑफ एन आई को बाहर निकाल दिया तो मेरे पास क्या हो जाएगा, one plus log of N I minus log of G I minus N I del of N I. अब यहाँ पर जो वन है वो निगलेक्ट करने के लिए टू रीजंस है। अब टू रीजंस मीन्स क्या कि as compare to N I and G I one जो होगा, वन जो होगा वो क्या होगा, बहुत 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 छोटा होगा। मीन्स आप क्या कर सकते हो, वन को निगलेक्ट कर सकते हो। ओके, तो आप यहाँ पर वन को निगलेक्ट कर सकते हो। ओके, या फिर, या फिर और यहाँ पर क्या है, डेल ऑफ एन आई, जब एन आई कांस्टेंट वैल्यू है, नंबर ऑफ पार्टिकल कांस्टेंट है तो एन आई कांस्टेंट हो गया, फिर एन आई को डेरिवेटिव निकालोगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको डायरेक्टली जीरो मिलेगा। ओके, और अगर फिर आप बोलोगे कि यहाँ पर भी डेल ऑफ एन आई है, यहाँ पर क्यों नहीं जीरो हो रहा, क्योंकि देखो कोई भी कांस्टेंट वैल्यू अगर आपके पास सपोज टू बी एक कांस्टेंट है और ए के साथ कोई तो भी एक वैल्यू है, ओके, तो यहाँ पर आपके पास क्या है, log of N I del of N I, तो एक चीज कांस्टेंट है एक चीज कांस्टेंट नहीं है, तो ये जीरो आप नहीं कर सको। सो, यहाँ पर आपको समझा कि एन आई और जी आई से वन जो है वो बहुत बहुत छोटा होने के वजह से वो अपन निगलेक्ट कर देंगे। तो बाय निगलेक्टिंग वन अपने पास क्या बचेगा, समेशन ऑफ, देखो अब अगर आप बात करो पचास हजार रुपए की, तो पचास हजार रुपए के सामने वन रुपीज़ क्या है, बहुत बहुत छोटा है, या फिर वन पैसे कितना है, बहुत बहुत छोटा है, तो अपन वो क्या कर सकते हैं, निगलेक्ट कर सकते हैं। तो आपके पास क्या बचा, लॉग ऑफ एन आई। अगर सपोज चावल एक किलो चावल है और एक किलो चावल में से एक दाना चावल गिर गया तो आपको कोई फर्क पड़ेगा कि आपको नहीं पड़ेगा, वैसे ही यहाँ पर की बात है। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, log of G I minus N I del of N I, यहाँ पर क्या है आपका del of log of W. अब यहाँ पर अपन क्या लेंगे, ऑक्सिलरी कंडीशन। अब ऑक्सिलरी कंडीशन आपको क्या बताती है, auxiliary condition says that the number of particle जो होंगे वो क्या होंगे, कंजर्व होगी, और जो एनर्जी है वो भी क्या होगी आपकी, कंजर्व होने वाली है। Number of particle and energy will be conserve. तो अपन क्या लिखेंगे, फर्स्टली ऑक्सिलरी कंडीशन जो है वो लिखेंगे कि अगर पार्टिकल कांस्टेंट है, नंबर ऑफ पार्टिकल कांस्टेंट है, तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो होगा। तो summation of del of N I is equals to zero. मैंने जैसे आपको बोला कि summation of del of N I क्या हो जाएगा, वहां पर जीरो हो जाएगा। ओके, नंबर क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो है वो क्या है, constant, particles are constant. Okay, फिर दूसरी बात अपन ने क्या बोली ऑक्सिलरी कंडीशन से कि जो आपकी एनर्जी है, एनर्जी है वो भी क्या होंगी, कांस्टेंट होगी। अब एनर्जी मैंने शो की डेल ऑफ ई से, वो है मेरी summation of epsilon I d of N I से शो कर रही है अपन। ओके, अब epsilon I d of N I से एनर्जी शो हो रही है तो वो भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, तो अब इसको पकड़कर इक्वेशन वन और टू को पकड़कर अपन क्या करने वाले हैं, यहाँ पर लैग्रांजियन मल्टीप्लिकेशन अनडिटर्मिनिस्टिक लगाने वाले हैं, Lagrangian method of undeterministic multiplier. Okay, तो अब इसको मल्टीप्लायर का वो जो रिलेशन है, लैग्रांजियन रिलेशन है, वो लगाने के लिए अपन क्या करेंगे, इक्वेशन जो आपका वन है और ये जो इक्वेशन टू है उसमें करेंगे अल्फा और बीटा से मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर कर देंगे अल्फा से मल्टीप्लाई और यहाँ पर कर देंगे बीटा से मल्टीप्लाई, समझा। और जब आपने अल्फा और बीटा से मल्टीप्लाई किया कि फिर इसके बाद में अपन क्या करेंगे, इस इक्वेशन में, ये वाले इक्वेशन में उसको कर देंगे ऐड। ओके, तो आपके पास अब क्या है मैं आपको बताती हूँ। So what we have, del of log of W is equals to summation log of Ni minus log of Gi minus Ni. अब मैंने क्या बोला, alpha summation of del of Ni लिख दो, तो समेशन तो पहले ही बाहर निकल लिया, डेल एन आई पहले ही बाहर लिखने वाले हो डेल ऑफ एन आई, तो यहाँ पर क्या बचा, प्लस अल्फा, ओके, और यहाँ पर क्या बचेगा, प्लस बीटा एप्सिलॉन आई। समझा आपको ये, plus beta epsilon I, del of N I बाहर। ओके, अब at a most probability, at a most probability del of log of omega क्या हो जाएगा, zero. Del of log of omega क्या होगा, जीरो। किस कब, जब आप मोस्ट प्रोबेबिलिटी की बात करोगे, मोस्ट प्रोबेबल कंडीशन में। ओके, तो अब del of log of W जो है वो जीरो हो गया, तो आपको मिला zero equals to summation of log of N I minus log of G I minus N I plus alpha plus beta epsilon I del of N I. अब ये जो डेल ऑफ एन आई है वो आप सिंपली बोल सकते हो कि मल्टीप्लिकेशन में है। अब ये जो मल्टीप्लिकेशन में है उसको अगर मैंने सपोज टू बी मल्टीप्लिकेशन के साइड से अगर दूसरे साइड लेके जाऊंगी तो वो क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर, फिर जीरो के नीचे आ जाएगा। ओके, और या फिर अपन क्या कर सकते हैं, उसको इजीली ड्रॉप आउट कर सकते हैं। तो अपन क्या करेंगे, summation of del of N I को क्या कर देंगे, ड्रॉप आउट कर देंगे, मीन्स इधर लेके चल जाएंगे एल एच एस में। ओके, तो आपके पास जो है सिंपल क्या बचेगा, Summation of del of N I पूरा निकल गया आपके पास, बाहर निकल गया, तो आपके पास जो है वो सिंपल क्या बचेगा, log of N I minus log of G I minus N I. अब जैसे मैंने आपको बताया था कि log of A minus log of B equals to log of A by B लिख सकते हैं अपन, तो इसी को अपन यहाँ पर लागू करेंगे। ओके, इक्वल्स टू क्या था आपके पास, जीरो। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, log of N I upon G I minus N I. अब यहाँ पर जो प्लस ये वाला जो टर्म है वो अपन क्या कर लेंगे, इसको इधर से लेके आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, log of N I minus log of G I minus N I is equals to alpha minus alpha minus beta of epsilon I. Okay, zero के इधर चला गया, फिर इधर आपका क्या हो गया, log of N I by G I minus N I is equals to minus alpha minus beta epsilon I. Clear है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो है कि आपको एक बात पता है कि जब आप लॉग निकालोगे तो आपको क्या करना पड़ता है, एक्सपोनेंशियल में लेना पड़ता है। सपोज आपके पास log of a equals to x है, तो आप क्या कर सकते हो, a equals to e to the power x लिख सकते हो। वैसे ही अपन इसको करेंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, N I by G I minus N I is equals to e to the power minus alpha minus beta epsilon I. Clear है यहाँ पर सभी को? ओके, तो यहाँ पर इसको अगर मैंने ऐसा हो गया मेरे पास, तो अब मैंने क्या कर दिया, इसमें से माइनस को ले लिया कॉमन। अगर मैंने इसमें से माइनस को कॉमन ले लिया तो मेरे पास क्या हो जाएगा, e to the power minus alpha plus beta epsilon है। अब e to the power minus है, अब e to the power minus है मीन्स क्या, तो अपन वो उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे। तो इसको अगर मैंने इसको डिनोमिनेटर में लेके चली गई तो क्या हो जाएगा, सो, अगर मैंने उसको डिनोमिनेटर में लेके चला गया तो क्या हो जाएगा, N I G I minus N I is equals to e to the power epsilon plus beta epsilon I है ना, अल्फा प्लस बीटा एप्सिलॉन है, तो ये ऐसा हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पर सभी को। अब यहाँ पर जो है ध्यान में देने की बात क्या है, ओके, अब ये अपने को इम्पोर्टेंट है। अब मैंने क्या कर दिया, इस G I minus N I को इधर जाकर मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरे पास क्या बचा, N I is equals to G I minus N I upon e to the power epsilon alpha plus beta epsilon I. Okay, फिर एन आई को भी अगर मैंने इधर ले लिया, तो एन आई को अगर मैंने ले लिया और ई को इधर डाल दिया तो क्या हो जाएगा, e to the power alpha plus beta epsilon I is equals to क्या हो जाएगा मेरे पास, G I minus N I by N I. अब देखो A minus B by C है तो अपन क्या लिखते हैं, A by C minus B by C, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जी आई, यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे पास, G I minus N I minus N I minus N I, तो N I N I cancel, क्या बचा माइनस वन, बचा माइनस वन। अब इस माइनस वन को अपन ने क्या कर दिया, अब यहाँ पर मैं लिख देती हूँ एक बार, ये नीचे का इरेज कर कर।
सो, अब क्या हो गया मेरे पास, e to the power alpha plus beta epsilon i equals to G I upon N I minus N I upon N I हो गया। फिर मैंने इसको क्या कर दिया, N I N I cancel होके क्या बन गया, वन। फिर ये माइनस वन इधर गया तो क्या हो जाएगा, प्लस वन, तो e to the power alpha beta epsilon i plus one G I by N I हो गया। अब मुझे क्या निकालना है, एन आई की वैल्यू निकालनी है। ओके, अब एन आई को मैं क्या कर दूंगी, इधर डिवाइड है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो N I into e to the power alpha plus beta epsilon i plus one equals to G I हो गया। अब क्या हो जाएगा कि अगर मुझे इसको मल्टीप्लिकेशन को इधर मल्टीप्लाई है तो इधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये जो है आपको आंसर क्या मिलेगा, N I is equals to G I upon e to the power alpha plus beta epsilon i plus one. समझा आपको ये कैसे आया? तो दिस इज योर आंसर. समझा? N I equals to G I upon e to the power alpha plus beta epsilon i plus one is your the final answer. समझा? क्लियर है यहाँ पर सभी को? तो this is all about Fermi Dirac statistical mechanics या फिर Fermi Dirac distribution law. तो आपका जो मोस्ट प्रोबेबल डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या आया, N I equals to G I upon e to the power alpha plus beta epsilon i plus one. Clear है? ठीक है। तो this is all about the derivation of Fermi Dirac. अगर आपको कंसेप्ट का वीडियो नहीं देखा है तो आप कंसेप्ट का वीडियो जाकर चेकआउट कर सकते हो मेरा। तब तक के लिए thank you very much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned for the next video. Thank you very much for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, comment और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।